नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। शनिवार के दिन कुछ विशेष प्रयोग किए जाएं रात में सोने के पहले तो आपको मनचाहा फल मिलता है। आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें शेयर करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन पूर्णतया ज्योतिष पर ही आधारित है, तांत्रिक क्रियाएं कहीं नहीं है। देखिए, जीवन में परेशानी किसके जीवन में नहीं है? हर किसी के जीवन में है। किसी के लिए धन की परेशानी है, किसी की मुश्किलें संतान को लेकर है, किसी के स्वास्थ्य को लेकर है, कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। लेकिन क्या इन परेशानियों से हार मानना उचित है या फिर इसका समाधान ढूंढना? तो ज्योतिष में हर एक चीज़ की छोटी-छोटी परेशानियों से बाहर निकलने के उपाय भी हैं। आज हम उन्हीं उपायों पर चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात तो आप जब सुबह-सुबह उठते हैं सोकर, हम सुबह से ही शुरुआत करते हैं। एक नियम बना लें। सबसे पहले अपने हथेलियों को देखें, क्योंकि आपकी हथेली में सब कुछ है। लक्ष्मी, सरस्वती, ब्रह्मा, हर कोई है। अब उनको प्रणाम, दोनों हथेली को देखें, प्रणाम करें, हथेली को रगड़ें और फेस में लगा लें। इससे क्या होगा? सकारात्मक ऊर्जा। अब इसके बाद आप पहले चेक करें कि आपके नाक से कौन सी नाक से सांस चल रही है, दाहिने नाक से या बाएं नाक से। अब आप सोचेंगे नाक से भला दोनों साइड से सांस चलती है, एक साइड से क्यों? आप कभी सर्च करके देखिएगा, नासिका दबाइए एक साइड से, पता चल जाएगा किधर की सांस चल रही है। जिधर की सांस चल रही है उसी पैर को पहले ज़मीन पर रखें और फिर दूसरे पैर को रखें। अब दिन की शुरुआत करें तो आपका पूरा दिन अच्छा बीतेगा। दूसरी बात, जीवन में जो चाहिए धन, सुख, समृद्धि, यश, मान, सम्मान, तो एक छोटा सा प्रयोग जरूर करें। सुबह सुबह जब आप घर के मुख्य दरवाज़ा खोलेंगे तो घर के चौखट में दो चार बूंद पानी जरूर दोनों साइड डाल दें। आप अंदर ही खड़े रहिएगा। और फिर आप अपने मुख्य दरवाजे के बाहर झाड़ू तो लगवाते होंगे ना, लेकिन शनिवार के दिन झाड़ू ना लगवाकर पहले पानी डलवा दें, फिर झाड़ू लगवाएं। ऐसा करने से अगर किसी ने आपके ऊपर किसी भी तरह का तांत्रिक क्रिया किया होगा तो वापस से उसी के पास चला जाएगा। ये बहुत सिंपल उपाय है, लेकिन है बड़े काम का। आजमा के देखें, धीरे धीरे आपका भाग्य चेंज होने लगेगा। धीरे धीरे घर में जीवन में खुशियाँ आने लगेंगी। कई बार लोग बहुत सारे टोने टोटके, तांत्रिक क्रियाएं करते हैं, लेकिन आप उन चीज़ों से बाहर नहीं आ पाते। आपको लगता है कि जैसे बहुत ज़्यादा आप उलझ गए हैं। अब इस उलझन से कैसे निकलें? तो शनिवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग करें। अगर आप पीपल के जड़ में एक लोटा पानी में एक चुटकी काला तेल डालकर हर शनिवार को अर्पित करें तो पितृदोष, समाप्त होता है, राहु केतु शनि की पीड़ाएं समाप्त होती है, जीवन की हर कष्ट ही खत्म हो जाते हैं। ये बहुत सिंपल है, ये तो आप करते ही होंगे। और अगर शनिवार के दिन आप फिटकरी मिले हुए पानी से या नमक मिले हुए पानी से पोछा लगवाएं घर में, तो इससे भी आपके घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश होता है, घर के झगड़े लड़ाई उलझने समाप्त हो जाती हैं। शनिवार के दिन बहुत सारे उपाय होते हैं। आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे। कई बार क्या होता है ना, आप बीमारियों से परेशान होते हैं, क्योंकि देखिए पहला जो सुख है ना वो निरोगी काया ही है। निरोगी काया यानी आपका स्वास्थ्य। तो ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें शनिवार के दिन। पीपल के नीचे तिल के तेल का दीपक जलाइए शाम के समय शनिवार को। याद रखिए, तिल के तेल का दीपक। अगर तिल का तेल ना हो तब सरसों के तेल में ही दो चार दाने काला तिल डाल दें और दीपक जलाएं। ऐसा करने से आपका स्वास्थ्य अच्छा होता है, शारीरिक बाधाएं समाप्त होती है। और अगर शनिवार के दिन आप अपने घर में जब आप दिया बाती करेंगे उसमें दो लौंग डालकर पूरे घर में दिखाएं, तो ऐसा करने से घर में खुशियाँ आती हैं, माँ लक्ष्मी आती हैं, जीवन में जो परेशानी है वो समाप्त हो जाती है। क्योंकि इस दिन हनुमान जी की पूरा भी पूजा करने का विधान है, हनुमान जी की आराधना करने का विधान है। कई बार क्या होता है ना, देखिए हनुमान जी की पूजा करने तो हम बताएंगे, लेकिन एक और छोटा सा प्रयोग। देखिए, आप अगर चाहते हैं कि आपका अपना घर हो, नया घर हो, तब ऐसे में शनिवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग करें। तिल के तेल में थोड़ा सा सरसों का तेल मिला लें, लोहे का एक दीपक लाकर उसमें जलाइए। अगर लोहे का दीपक ना मिले तो मिट्टी के ही दीपक में लोहे के एक कील डाल दें और इसको जलाइए। अब यह कहाँ जलाएंगे? समी के पेड़ के नीचे। इस दीपक को जब वो शांत हो जाए जल के, तब आप जल में प्रवाहित कर दें। लगातार आठ शनिवार ये उपाय करें तो आपको अपना मकान का सपना आपका पूरा होगा, घर खरीदने की मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। बहुत सिंपल है। कई बार होता है आप कर्जों से परेशान हैं, मनचाही परेशानी समस्याएं आपकी जो मनचाही मनोकामना है वो पूर्ण नहीं हो रही, समस्याएं बढ़ रही है, तब एक छोटा सा प्रयोग करें। किसी भी शनिवार के दिन पान का एक पत्ता ले लें। पान के पत्ते के उल्टे साइड यानी चिकना साइड को आप नीचे कर दें, रूखा साइड ऊपर कर लें। दो लौंग साबुत रखें, किसी बहते हुए जल में इसको प्रवाहित कर दें और कहें कि हे मेरे दुख, आपको मैं यहीं छोड़े जा रहा हूँ, और फिर पीछे मुड़कर ना देखें, घर चले आएं। आपकी जो भी समस्या है इस बहते हुए पानी में पान का पत्ता और लौंग के साथ बह जाएगा। तो शनिवार के दिन ही यह प्रयोग आपको करना है।
अब एक और छोटा सा प्रयोग जो शनिवार के दिन भी आप कर सकते हैं, क्या करेंगे? अगर शनि राहु केतु की परेशानी हो तब एक तेल का उपाय करने से आपके जीवन के हर परेशानी दूर होते हैं, मनोकामना पूर्ण होती है। अब ये तेल कौन है? शनिवार की रात सबसे पहले ये उपाय आपको तिल का तेल का करना है। क्या करेंगे? हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनको थोड़ा सा तेल अर्पित करें। तेल यानी चमेली का तेल में आपको दीपक जलाना है और शनि के मंदिर में जाएं तो तिल का तेल का दीपक जलाना है। ऐसा करने से आपके जीवन की हर कष्ट दूर हो जाते हैं। वैसे हनुमान जी के मंदिर में जब आप दीपक जलाइएगा तो उसमें दो लौंग डाल दीजिएगा, मनचाही मुराद पूरी होती है। ये तो बहुत सिंपल उपाय है, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं घर के मुख्य दरवाजे से फेंक दें शनिवार की रात, ताकि जीवन के हर कष्ट मिट जाए। तो आखिर शनिवार की रात ऐसे कौन से प्रयोग हैं जो धन को बढ़ाने वाले हैं, जीवन में मान सम्मान खुशियां लौटाने वाले हैं? इस दिन दो प्रयोग किए जाते हैं, एक धन के लिए, एक एक बुरे व्यक्तियों से रक्षा के लिए, बुरी सोच वालों से रक्षा के लिए, निगेटिव एनर्जी से रक्षा के लिए। तो चलिए आज हम जानेंगे सबसे पहले एक छोटा सा प्रयोग। अगर आप कर्जों से परेशान हैं, उसके बाद हम बात करेंगे इस टॉपिक पर भी। तो एक छोटा सा प्रयोग करें। देखिए, आपको ये प्रयोग शुक्रवार की रात शाम में ही आप इसको ले आइए। यह है सूखा हुआ नारियल का गोला, आपके पास होगा, नहीं है तो मार्केट से ले आएं। अब इसको कट करें ऊपर से, उसमें चीनी भर दें और इसको आपको शनिवार के अर्ली मॉर्निंग इस गोला को उठाकर कहीं पीपल के नीचे मिट्टी में गड्ढा करके दबा दें और बिना पीछे मुड़े वापस चले आएं। तीन शनिवार लगातार करें, कर्जों की समस्या से मुक्ति मिल जाएगा और आप कर्ज, आपका जितना भी कर्ज है, धीरे धीरे पैसे आने लगेंगे, कर्ज की समस्या से राहत मिलेगी। तो हम बात कर रहे हैं शनिवार के रात की। देखिए, रात में सोने के पहले एक छोटा सा प्रयोग करें। एक लौंग ले लें। आपके घर में जितने भी सदस्य हैं सबके सर से उल्टा तीन बार वार लें या सबको टच कर लें अपने बाएं हाथ में रखकर। घर से उत्तर दिशा की ओर फेंक दें। ऐसा करने से आपके जो जीवन में धन की समस्या है वो समाप्त हो जाएगी। और अगर शनिवार के रात में आप जब दीपक जलाएंगे, उसमें अगर एक चुटकी पीला सरसों डालकर जलाएं तो अतृप्त आत्माएं, निगेटिव ऊर्जाएं शांत हो जाएंगी और माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगी। क्योंकि ये सरसों, आपने सुना होगा पहले ज़माने में लोग सरसों अगल बगल अपने घर के आसपास छींट डाल, छींट देते थे, ताकि बिखेर देते थे, ताकि जो बुरी चीज़ें हैं वो उनके घर से दूर रहे। तो ये प्रयोग आपको ज़रूर करना चाहिए ताकि घर में खुशियाँ लौट आए। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।
जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।